Mussoorie शहर में कुत्तों के आतंक से लोगों में भय का माहौल है। शहर के कैमल बैक रोड पर एक छात्र को कुत्ते ने काट लिया, लेकिन जब स्थानीय लोग छात्र को उपचार के लिए राजकीय सेंट मैरी अस्पताल ले गए तो पता लगा कि सरकारी अस्पताल में रैबीज के इंजेक्शन तक उपलब्ध नहीं है। आपको बता दें कि Devbhoomi News पहले भी राजकीय सेंट मैरी अस्पताल की व्यवस्थाओं को लेकर अवगत करा चुका है, लेकिन न तो अस्पताल प्रबंधन इसकी सुध लेता है और न ही सरकार।
घंटे से रुके हैं यहाँ पर तो जब इंजेक्शन नहीं होगा तो कैसे कर पाएँगे या हम तो वैसे भी गरीब आदमी हैं। अब क्या करें हम? अब कहाँ से कहाँ दो दो तीन सौ सौ के वो लगाएँगे हम इंजेक्शन इसलिए हम उनको बोलना चाहते हैं कि आप थोड़ी हॉस्पिटल में इंजेक्शन की सुविधा कर दो।
Mussoorie जैसे पर्यटक नगरी में यहाँ बंदरों का आतंक और कुत्तों का आतंक दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। आज भी एक मेरे पड़ोस में एक बच्चे को काट लिया और उस बच्चे ने मुझे बताया तो मैं उसको लेके हॉस्पिटल आया हूँ और हॉस्पिटल में जवाब ये मिलता है कि हमारे पास रेबीज का इंजेक्शन नहीं है। किसी भी बैठक में यहाँ के सीएमएस जाते हैं, उनसे पूछा जाता है हाँ भाई आपके पास स्टॉक है कि हाँ हाँ हमारे पास स्टॉक है। ये झूठ बोलने की परंपरा ये अधिकारी लोग बंद करें।
एक बच्चा है अभी हमारे पास जो है, उसको जो है अभी हमने उसका ट्रीटमेंट किया है, बैंडेज कर दिया है, टीटी इंजेक्शन लगा दिया है, बाकी रैबीज का इंजेक्शन हमारे पास उपलब्ध नहीं है और स्टॉक न होने के कारण हम उसको <clears throat> रैबीज का इंजेक्शन नहीं लगा पाए। ये दस तारीख तक तो हमारे पास इंजेक्शन था, दस मई से हम लगातार डिमांड दे रहे हैं, किंतु अभी तक हमें इंजेक्शन उपलब्ध नहीं हुआ है।
बहरहाल Mussoorie शहर में आवारा कुत्तों की संख्या लगातार बढ़ रही है। एक सर्वे के अनुसार शहर के चार किलोमीटर के दायरे में 1300 से अधिक आवारा कुत्ते घूम रहे हैं, लेकिन नगर पालिका के पास कुत्तों से निजात दिलाने के लिए कोई भी प्लान नहीं है। वहीं 10 मई से सरकारी अस्पताल में रैबीज के इंजेक्शन तक नहीं है, जिससे स्थानीय लोगों में आक्रोश है। अब देखना यह होगा कि सेंट मैरी अस्पताल को लेकर सरकार की नींद कब टूटेगी। Devbhoomi News के लिए Mussoorie से आशीष भट्ट की रिपोर्ट।